हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sonam Pandey. ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने के बाद से हमारे नीरज चोपड़ा जी के ऊपर अब बायोपिक बनने की बात चल रही है और नीरज चोपड़ा ने अपने बायोपिक में किसे हीरो के लिए चुना है इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं। तो फ्रेंड्स, ये पूरा वीडियो देखिए और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, नीरज चोपड़ा के इंस्टाग्राम फॉलोअर बहुत ही तेज़ी से बढ़ गए हैं जब से उन्होंने गोल्ड जीता हुआ है। डेढ़ लाख फॉलोअर से सीधे तीन मिलियन फॉलोअर्स हो गए हैं। दोस्तों, मैरी कॉम, मिल्खा सिंह और साइना नेहवाल पर बायोपिक बन चुकी है और अब नीरज चोपड़ा की बात की जा रही है। पर नीरज ने एक इंटरव्यू में कहा है कि वो चाहते हैं कि उन पर कोई बायोपिक ना बने क्योंकि वो अभी खेल पर ध्यान देना चाहते हैं। रिटायरमेंट के बाद वो ये सब सोचेंगे। लेकिन दोस्तों, अभी रुकिए नहीं, आगे भी उन्होंने इंटरव्यू में कुछ कहा है। दोस्तों, वो मैं आपको बता देती हूँ। नीरज ने ये भी कहा है कि अगर उनकी बायोपिक बनती है तो वो अपना रोल खुद प्ले करना चाहते हैं और अगर वो अपनी बायोपिक में खुद हीरो बनते हैं तो ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। दोस्तों, अगर उन्हें अपनी बायोपिक के लिए कोई हीरो चुनना पड़े तो वो रणदीप हुड्डा या अक्षय कुमार को चुनेंगे क्योंकि वो इनके बहुत ही बड़े फ़ैन हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। इंस्टाग्राम पर भी मुझे सपोर्ट करते रहिए। ये पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।